नमस्कार दर्शकों, चुनावी बेला में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो अभी हम आए हैं वार्ड नंबर सात में, जहां से अनमोल कुमार जी हैं, जो पार्षद पद के लिए यहां से उम्मीदवार मै- चुनावी मैदान में उतरे हैं। तो आइए हम उनसे बात करते हैं, जानते हैं कि उनका चुनावी चिन्ह जो है वो क्या है और वो क्या प्राथमिकताएं लेके चल रहे हैं, और अगर वो जैसे प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोग इनके समक्ष क्या समस्याएं जो हैं वो अपनी उठा रहे हैं। आइए मिलते हैं अनमोल जी से। नमस्कार सर।
नमस्कार जी, मेरा नाम अनमोल कुमार, मेरा चुनाव निशान ताला चाबी है और मैं जनता के बीच में जा रहा हूँ। जनता यहाँ पे मेरे को बहुत सारी समस्याएं बता रहे हैं और मुझे अच्छा रिस्पांस मिल रहा है यहाँ अपने वार्ड नंबर सात के लोगों से, भाइयों से, बहनों से, बुजुर्गों से। मुझे अच्छा आशीर्वाद उनसे प्राप्त होगा और मैं अवश्य ही, मुझे ऐसे लग रहा लग रहा है कि जिस हिसाब से यहाँ माहौल बना है तो मैं अवश्य ही इस इलेक्शन में विजयी प्राप्त करूँगा। और जो मेरी प्राथमिकताएं हैं वो हैं जैसे कि मेरे से पूर्व पहले यहाँ से आ, कोई दस साल जो मेरे साथ इलेक्शन में उम्मीदवार हैं, कई वो अपना जो कई दस बार यहाँ पे पार्षद रहे हैं, कई प, कोई पाँच वर्ष यहाँ से पार्षद रहे हैं, कई अपना कई अपना तीन वर्ष पार्षद रहे हैं जो मनोनीत किए गए हैं। तो उन्होंने भी ऐसा नहीं है कि काम तो हर कोई हर कोई पार्षद करता है और लोगों के पास में जो समस्या है, जो असली समस्या है, वो उन तक वहाँ उन समस्याओं तक वो लोग वहाँ पहुँच ही नहीं पाए। तो मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता यह रहेगी कि मैं वार्ड नंबर सात में, जैसे कि जो लोगों ने मुझे बताया कि एक तो हमारा अपना एक डीसी ऑफिस के सामने एक ऐसा मोहल्ला है जहाँ पे आज तक भी सीवरेज नहीं है। सबसे बड़ी समस्या वहाँ पे इतनी है कि इतनी दुर्गंध फैली हुई है कि वहाँ पे जानना तो क्या, मतलब वहाँ पे खड़े रहना, थोड़ी देर खड़े रहना बहुत मुश्किल है। आज तक वहाँ पे सीवरेज का कोई बंदोबस्त अपना प्रावधान नहीं है। और मेरी दूसरी प्राथमिकता सबसे बड़ी ये रहेगी कि अपना नदौन चौक से लेके बाईपास तक जो भी अपना ये अपना वार्ड नंबर सात का एरिया आता है, मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता ये रहेगी कि उसके साइड में एक फुटपाथ बनाना है, एक सामुदायिक भवन बनाना है। चाहे उसके लिए मुझे अपना म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जो सहयोग मिलेगा, उसकी जो म्यूनसिपल कमेटी से मुझे जो अपना सहयोग मिलेगा उसके दौरान भी उससे उसकी उनकी सहायता लेके भी, और अगर मुझे मुख्यमंत्री से भी कुछ स्पेशल फंड करवाना पड़ेगा, कोई उसके लिए स्पेशल प्रावधान पैसों का करवाना पड़ेगा, तो वो भी हमें जरूर करवाऊंगा।
ओके सर, जैसे आप प्रचार प्रसार कर रहे हैं तो लोग जो हैं क्या मेन समस्याएं हैं जो अपने वार्ड में उठा रहे हैं?
देखो जी, समस्या तो बहुत सारी हैं। जैसे मैं अपने यहाँ नीचे वाले अपना मोहल्ले में गया था, जहाँ से अपना पूर्व में पार्षद भी रहे हैं, तो वहाँ पे अभी तक सामुदायिक भवन भी नहीं है। अगर किसी की यहाँ कैजुअलिटी हो जाती है, किसी की मतलब डेथ हो जाती है, तो चलो उनके क्रिमिनेशन के लिए तो हम मतलब कर चले जाते हैं, लेकिन जब वो हमारे हिंदू संस्कृति के मुताबिक वहाँ पे अगर जैसे कि हम आठ दिन के बाद कपड़े दो तीन जो हिंदू समाज में हमारा दायित्व रहता है कि आठ दिन के बाद हम वहाँ वो जाते हैं, दस दिन के बाद जाते हैं, तो वहाँ पे आज तक मतलब इतनी बड़ी समस्या है कि लोगों को हथली खड़ कपड़े धोने के लिए जाना पड़ता है। सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम यहाँ पे कोई ऐसा सामुदायिक भवन बनाएंगे जिसमें कि औरतें भी वहाँ जाएँ, आदमी भी वहाँ जाएँ, बूढ़े बच्चे भी वहाँ जाएँ। और एक हमारे यहाँ पार्क है, नीचे पार्क में इतना बुरा हाल है कि आज तक वो इतना मतलब पक्का ही नहीं हो पाया है ना। उसमें आज से कुछ बीस साल पहले झूले लगे थे बच्चों के खेलने के लिए, वो पूरी पूरी तरह टूट गए हैं। लोग कह रहे हैं कि बच्चों के लिए यहाँ पार्किंग की, अपना गाड़ियों की समस्या है, बच्चों के खेलने की समस्या है। तो मैं उन सारी समस्याओं को लेके मैं अभी तक इसलिए मैं लोगों के सुझाव ले रहा हूँ, तभी तो उसके बाद मैं अपनी अपील उसमें रखूँगा कि हाँ अगर जो ये समस्या है मैं उन समस्याओं को आगे ले जाके उठाऊंगा। और ये सारी समस्याओं को, जैसे कि हमारे वार्ड नंबर सात पेट्रोल पंप के साथ में एक ऐसा टॉयलेट है अपना नगर परिषद द्वारा बनाया गया है, आज तक वहाँ पे इतना गंद है, इतनी गंदगी है कि वहाँ पे मतलब कोई आम आदमी वैसे जा नहीं सकता, इतनी दुर्गंध आती है कि उसका बुरा हाल है। वहाँ पे ना सफाई की व्यवस्था है ना कुछ, मतलब वहाँ पे कुछ ऐसा है नहीं मतलब सिस्टम।
तो आपकी क्या प्राथमिकताएं हैं?
मेरी सबसे बड़ी प्राथमिकता यही है कि हमें वहाँ पे उस शौचालय को सुचारू रूप से की व्यवस्था करेंगे, उसको ठीक ढंग से साफ सुथरा रखेंगे। म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो अपना कर्म सफाई कर्मचारी हैं उनको वहाँ पे किसी की जिम्मेवारी लगाएंगे कि वो उसको ठीक ढंग से व्यवस्था करे। दूसरा एक फुटपाथ बनाना है सड़क के किनारे पैदल चलने के लिए। तीसरा हमने यहाँ पे मेरा एक सामुदायिक भवन का है कि हम एक सामुदायिक भवन भी बनाएंगे, उसमें हम बाथरूम टॉयलेट भी उसका उसमें बंदोबस्त करेंगे। दूसरा सबसे बड़ी जो बात है, सबसे बड़ी समस्या जो है वो वार्ड नंबर सात में जो डीसी ऑफिस के सामने वाला मोहल्ला है, जिसमें कि कम से कम भी 400 से 500 लोग वहाँ पे रहते हैं, वहाँ पे आज तक सीवरेज ही नहीं है। और मतलब सीवरेज तो है ही नहीं, लेकिन जो उनके अपने सीवरेज के टैंक हैं, पर्सनल घरों के टैंक हैं, अगर उनको खाली करवाने के लिए वहाँ से अगर कोई जैसे कर्मचारी जाएंगे तो वहाँ पे गाड़ी ले जाने का अंतर प्रबंध ही नहीं है। इतना टाइट मोहल्ला है कि मतलब वहाँ पे जो जितनी भी गंदगी है वो सारी नालियों में बहकर डीसी ऑफिस के नीचे से होकर उस नाले में गुजर रही है। तो मेरी सबसे बड़ी परमात्मा तो यही यही है दो तीन जो मैंने सोचा है कि हम इसको करवाएंगे। बाकी जनता का सहयोग मिला तो हम मैं कहीं जाने की ज़रूरत पड़ी तो हम डीसी साहब से भी मिलेंगे, म्यूनसिपल कमेटी में मिलेंगे। अगर पैसों की अगर कमी पड़ी तो मैं स्पेशल मुख्यमंत्री से भी आग्रह करेंगे कि हमें इसका स्पेशल प्रबंध कुछ किया जाए।
तो ये थे वार्ड नंबर सात से अनमोल जी, जिन्होंने बताया कि जो भी लोगों की समस्याएं होंगी वो प्राथमिकता के साथ उनको उठाएंगे और उनका समाधान भी करेंगे। तो ये थी वार्ड नंबर सात से अनमोल कुमार जी।